हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 में विंडो मीडिया प्लेयर एप काम नहीं कर रहे तो इसको कैसे फिस करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गाई यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ता प्लीज चैनल को सब्सक्राइब क 울 करते हिसससे बिंडोर आप यहाप और आपे यहाप करते हिस सब्सक्राइब करते हैं इस थरा से विंडोर आपको अप्स्ट ओप्शन नेनेटेश और धी मीडिया करते हैं यहाप देखेंगे तो यहापए 3.2 इसको पर कङलिक करने किलिक करने के बाद इस तरह से window open हो जाएगा आपको यहां पर दिख जाएगा advance option स्कुपर आपको click कर देने किलिक करते ही इस इस तरह से यह रिपियर होना शुरू हो जाएगा complete होने कset रसे देंगत जाएगा इसका मतलब है रिपियर सिस्टम होगा है यह problem sol हो जाएगा यदी मानले जें फिर भी आपका problem sol नहीं होते तो आपको क्या करने से नीचे यहां पर हाप मुख़ दिखेगा इसको पर आपको क्लिक कर दिन क्लिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा अब आपको क्या करने यहां पर झाल झाल रिया स्टार्ट होने के बाद आप चेक कर सकते हैं। जाएगा अब मालीज़े यदि आपके case में यहाँ पे media player app दिखते हैं उसके यहाँ पे off होगा तो उसको आपको on कर देना है आपको क्या करना है इस window को यहाँ से close कर देना है close करने के बाद आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे आपके केस में जो यह प्रोलम था यह प्रोलम फिक्स हो जाएगा आप देख रहें इस तरह से आपके केस में भी स्टार्ट हो जाएगा और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें थैंक यू